Hello and welcome to my YouTube channel Creamy Creations by Harsha. आज की हमारी recipe है ghughra, जिसको आप काठियावाड़ी मोमोज़ भी बोल सकते हो। तो शुरू करते हैं। ghughra बनाने के लिए सबसे पहले उसके आउटर कवरिंग की तैयारी करेंगे। उसके आउटर कवरिंग का आटा गूंदने के लिए यहाँ पर मैंने तीन कप मैदा लिया है, तीन से चार चम्मच तेल, एक चुटकी अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक। इन सब चीज़ों को एक बार मिलाकर अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर जिस तरह से हम रोटी का आटा बनाते हैं वैसे ही आटा बना लेंगे, पर इसका आटा थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा। इस आटे को थोड़ा सा तेल लगाकर 30 मिनट रख देंगे। मसाला बनाने के लिए एक चम्मच तेल, उसमें थोड़ी सी हल्दी और दो तीन चम्मच कटी हुई मिर्ची। इसको एक बार मिलाकर इसको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। अब ये मसाला आलू में डाल देंगे। धनिया पत्ते, बॉईल किए हुए मटर और नमक। इस मसाले में आलू को पूरी तरह से मैश नहीं करना है। अब इसकी चटनी बनाने के लिए दो से तीन पीसेस इमली के, आधा कप पानी और इसको उबाल लेना है। इसको ज़्यादा देर तक नहीं उबालना है, बस एक उबाल आ जाए उसके बाद गैस बंद कर दे। इमली के पानी को तुरंत ही छान ले, इसमें एक भी पीस इमली का हमें नहीं चाहिए। इस सीक्रेट इंग्रेडिएंट से ही ये चटनी बहुत ही अच्छी बनेगी। अब इस पानी में एक चम्मच जितना गुड़, अगर आपको अवॉइड करना है तो आप अवॉइड भी कर सकते हो, बाहर जनरली गुड़ कम यूज़ होता है इस चटनी में। और आधा कप मैंने यहाँ पर चीनी ली है। इसमें आधा कप और पानी जाएगा, थोड़ा सा ही पानी, आधा कप जितना ही। एक चम्मच कॉर्नफ्लोर, दो से तीन चम्मच पानी और थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर। इस चटनी में फूड कलर से ही इसका कलर अच्छा आएगा। इसको एक बार मिलाकर और ये मिक्सचर जो है शुगर और गुड़ के पानी में मिला दें और दो या तीन मिनट के बाद गैस ऑफ कर दें। ये चटनी तैयार है। अब इसकी दूसरी चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं सात से आठ लाल मिर्च। मेरे पास फ्रेश अवेलेबल नहीं थे तो मैंने इन मिर्ची को पानी में उबाल दिया है। पाँच से छः गार्लिक, थोड़ा सा नमक और बस इन सब चीज़ों को मिक्सर में अच्छे से क्रश कर दें और ये गार्लिक चटनी हमारी तैयार है।
ghughra बनाने के लिए सबसे पहले एक छोटी सी रोटी बेल लें, उसमें इस तरह से मसाला डालें, फोल्ड करें जिस तरह से वीडियो में दिखाया है। इसमें कोई भी दूसरी पेस्ट नहीं लगेगी। और थोड़ा सा ये साइड खींचकर उसको फोल्ड करते जाएं, खींचे और फोल्ड करते जाएं। बस इस तरह से रिपीट करेंगे तो आपकी ये ट्विस्ट वाली डिज़ाइन बन जाएगी। यही इसकी ट्रिक है कि थोड़ा सा आटा आपको खींचना है, फोल्ड करो, अगेन खींचो और फोल्ड करो। इसी तरह से और भी ये घुघरे तैयार कर दें और इसको फ्राई करें। फ्राई करने के लिए गैस की फ्लेम जो है वो पहले की एक मिनट में फुल होनी चाहिए। उसके बाद ये पूरी तरह से लो फ्लेम पर ही फ्राई होंगे। अगर इसको आप फुल फ्लेम पर करोगे तो ये क्रिस्पी नहीं होगा। तो इसको पूरी तरह से फ्राई होने में फाइव टू सेवन मिनट्स लगेंगे। अब ये हमारे घुघरे बनकर तैयार हैं। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना।